Hello everyone, welcome back to Crash Biology and I am your educator Diksha Dubey. तो आज हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं ribosome. Ribosome के बारे में देखेंगे। ये हमारी यूनिट है first BSc six semester botany की, जो यूनिट फर्स्ट है पेपर फर्स्ट की, उसका हम लेक्चर सीरीज कंटिन्यू कर रहे हैं। इससे पहले हमने देखी थी प्लाज्मा मेम्ब्रेन और उससे पहले वाले लेक्चर में सेल वॉल। तो आज के लेक्चर में हम ribosomes देखेंगे। इस यूनिट में हमें मेनली सेल ऑर्गेनल्स के बारे में पढ़ना है, सेल साइकिल के बारे में। तो आज हम ribosome के बारे में स्टार्ट करते हैं स्टडी अपनी। तो ribosome, आपने इससे पहले वाला अगर लेक्चर देखा है जो चैनल पे अपलोड किया मैंने, उसमें मैंने सेल के बारे में बताया है कि सेल के क्या-क्या ऑर्गेनल्स हैं, क्या-क्या फंक्शन है। तो उसमें मैंने आपको ribosome की पोजीशन बताई है और इसका फंक्शन बताया है। तो इसका फंक्शन होता है प्रोटीन की फॉर्मेशन, यानी कि प्रोटीन प्रोडक्शन, प्रोटीन प्रोडक्शन में हेल्प, और इसको इसका निकनेम होता है protein factory of the cell. तो इसकी डेफिनेशन के बारे में थोड़ा देखते हैं। The ribosomes are smallest non-electron microscopic ribonucleic protein particles attached either on RER or floating freely in the cytoplasm and are the sites of protein synthesis. तो ribosomes क्या होते हैं? ये बने होते हैं राइबोन्यूक्लिक और प्रोटीन के, और ये smallest non electronic electron microscopic particles होते हैं। मतलब ये बहुत छोटे से पार्टिकल्स होते हैं जो कि राइबोन्यूक्लिक प्रोटीन के बने होते हैं, और ये कहाँ पे हो सकते हैं, या फिर आर ई आर पे यानी कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे प्रेजेंट हो सकते हैं, या फ्रीली फ्लोट कर सकते हैं साइटोप्लाज्म में एक सेल के अंदर, और हेल्प करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस में। और प्रोटीन सिंथेसिस कौन कराता है? एमआरएनए, उसकी हेल्प, उसकी साइट होते हैं ये प्रोटीन सिंथेसिस की ribosomes. तो ribosomes की डिस्कवरी किसने की थी? These were isolated from the cytoplasm by Claude 1943 and named as microsomes. इनको डिस्कवर तो किया था क्लॉड ने 1943 में और नाम दिया था माइक्रोसोम्स, लेकिन इनको ribosomes किसने कहा था? पैलेड ने, जी पैलेड ने 1955 में इनको नाम दिया ribosomes. तो ये दोनों साइंटिस्ट याद रख लेना। क्लॉड ने इनको माइक्रोसोम्स बोला था और आइसोलेट किया था साइटोप्लाज्म से 1943 में, और जी पैलेड ने इनको नाम दिया था ribosomes, और ये इन्होंने किया था 1955 में। अब इनकी अकरेंस देख लेते हैं, ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। These are found in both prokaryotes as well as eukaryotes except mature sperm and RBC. तो ये हमें हर सेल में मिलते हैं, चाहे वो प्रोकैरियोट हो या यूकैरियोट हो। प्रोकैरियोट सेल वो होते हैं जिनमें न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है, और यूकैरियोट वो होते हैं जिनमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है।
लेकिन प्रोटीन की ज़रूरत तो हर सेल को होती है, तो दोनों सेल्स में ये प्रेजेंट होते हैं ribosomes. लेकिन यूकैरियोट्स में कुछ एक्सेप्शंस हैं। स्पर्म सेल, जो मैच्योर स्पर्म सेल होता है ह्यूमन, और ह्यूमन आरबीसी, ये दो सेल्स हैं जिनमें ribosomes एब्सेंट होते हैं, ये प्रेजेंट नहीं होते हैं। In in prokaryotes these are present only in the free form in the cytoplasm, while in eukaryotes the ribosomes are found in two forms in the cytoplasm, cytoplasmic ribosome and जिसको हम फ्री फॉर्म बोलते हैं, और बाउंड फॉर्म जो कि आर ई आर और आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं। तो प्रोकैरियोट्स में ये फ्री फॉर्म में ही प्रेजेंट होते हैं साइटोप्लाज्म में, और यूकैरियोट्स में ये दो फॉर्म्स में प्रेजेंट होते हैं। साइटोप्लाज्म में साइटोप्लाज्मिक ribosome बोलते हैं, ये फ्री फॉर्म होता है, और बाउंड फॉर्म होता है जो कि आर ई आर पे होता है या आउटर न्यूक्लियस मेम्ब्रेन पे होता है। आर ई आर होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, उस पर अटैच्ड होते हैं ribosomes. तो एक फॉर्म ये हो गया, और दूसरा होता है कुछ ऑर्गेनल्स के अंदर जैसे माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड्स, इनके अंदर भी अपने ribosomes प्रेजेंट होते हैं। These are also reported inside some cell organelles like mitochondria and plastids called organellar ribosomes, respectively called mitoribosomes and plastidoribosomes. और फ्रीली साइटोप्लाज्म में मिलने के अलावा ये हमें मिलते हैं ऑर्गेनल्स में, कुछ ऑर्गेनल्स जैसे माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड्स, जो कि प्लास्टिड्स ह्यूमंस में नहीं होते हैं, ये हमें प्लांट सेल में मिलते हैं। तो उनको हम बोलते हैं प्लास्टिड्स में जो मिलते हैं ribosomes उनको प्लास्टिडोराइबोसोम्स, और माइटोकॉन्ड्रिया में मिलने वाले ribosomes को माइटोराइबोसोम्स। तो समझ आ गया अकरेंस कहाँ कहाँ पे है ribosomes की। अब नेक्स्ट देखते हैं टाइप्स ऑफ ribosomes. Ribosomes के टाइप्स क्या क्या हैं, कितने प्रकार के ribosomes हैं। तो इनको मेनली बांटा गया है इन टाइप्स को किस बेसिस पे, सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट पे। सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट आपने अगर कुछ जो लेबोरेटरी इक्विपमेंट्स होते हैं उनमें पढ़ा होगा सेंट्रीफ्यूगेशन, तो उसमें ही सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट पढ़ाया जाता है कि किस स्पीड से सेंट्रीफ्यूज होने के बाद एक पार्टिकल है वो तली पे जाके रुक जाएगा, बैठ जाएगा किसी भी टेस्ट ट्यूब के, तो उस स्पीड को बोलते हैं सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट। तो उसके बेस पे दो टाइप के ribosomes हैं, कौन कौन से, eighty S and seventy S. Seventy S, S यहाँ पे होता है स्वेडबर्ग यूनिट। स्वेडबर्ग यूनिट क्या डिनोट करता है, एस स्वेडबर्ग यूनिट को। Seventy S ribosome and eighty S ribosome. अब हम इन दोनों को देख लेते हैं क्या क्या है ये। सेवेंटी एस ribosomes के बारे में थोड़ा देखेंगे। These are found in the prokaryotes and mitochondria and plastids of eukaryotes. ये कहाँ पे मिलते हैं, प्रोकैरियोट्स में मिलते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया में मिलते हैं और प्लास्टिड्स में मिलते हैं। जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उनमें मिलेंगे सेवेंटी एस ribosome प्रोकैरियोट्स में मिलेंगे सेवेंटी एस, और माइटोकॉन्ड्रिया जो कि ऑर्गेनेलर ribosomes थे, प्लास्टिडो ribosomes एंड माइटो ribosomes, वो क्या है, वो सेवेंटी एस ribosomes होते हैं। यानी कि ये माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड्स ये शो करते हैं कि ये इवॉल्व हुए हैं प्रोकैरियोट्स से, क्योंकि इनमें सेवेंटी एस ribosomes प्रेजेंट होते हैं। एटी एस ribosomes कहाँ, तो हाँ, ये और देख लेते हैं। Their sedimentation coefficient is seventy S, इनका सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट सेवेंटी एस है। Eighty S ribosomes these are found in the cytoplasm of eukaryotes. ये जो साइको साइटोप्लाज्म में होते हैं यूकैरियोट्स के फ्रीली मिलने वाले ribosomes, उनको बोलते हैं eighty S ribosomes. Their sedimentation coefficient is eighty S, और इनका सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट एटी एस होता है। अब एक डायग्राम देख लेते हैं ribosome का। तो इस तरह से ribosome में ये स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसमें दो यूनिट्स होती हैं, स्मॉलर सब यूनिट और लार्जर सब यूनिट, और ये होता है एम आर एन ए जिस पे ये रन करके प्रोटीन की सिंथेसिस करवाता है। तो ये हमने टाइप्स देख लिए। नेक्स्ट स्ट्रक्चर देखेंगे हम ribosome का। Structure of ribosome. Each ribosome is formed of two unequal sub units. जो हर एक ribosome होता है वो दो अनइक्वल सब यूनिट्स का बना होता है। अनइक्वल सब यूनिट्स अभी देखी थी हमने, लार्जर और smaller. Two sub units of seventy S are larger fifty S and smaller thirty S. जो सेवेंटी एस ribosome है उसकी दो सब यूनिट्स हैं, लार्जर जो कि फिफ्टी एस है, अभी लार्जर और स्मॉलर देखी थी तो सेवेंटी एस में लार्जर वाली फिफ्टी एस है और स्मॉलर वाली थर्टी एस है। तो इनको ऐड करके आता तो एट्टी एस है, लेकिन ये सेवेंटी एस होता है। Two sub units of eighty S ribosome are larger sixty S and smaller forty S. इसमें लार्जर वाली सब यूनिट सिक्सटी एस है और स्मॉलर वाली फोर्टी एस है। तो ये याद रखना, इनकी ये जो सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट्स हैं और यूनिट्स की, इनको याद रखना सब यूनिट्स को। Ribosome is not covered by any unit membrane, so it is called naked organelle. Ribosome में कोई मेम्ब्रेन नहीं होती, जैसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, सेल की आउटर मेम्ब्रेन, और उस उसके बाद आपको माइटोकॉन्ड्रिया अगर आप पढ़ोगे, न्यूक्लियस पढ़ोगे, उनके ऊपर एक अपनी मेम्ब्रेन होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अलावा। प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो सेल को कवर करके रखती है और ये ऑर्गेनल्स को कवर करके रखती हैं। इनकी अपनी जो मेम्ब्रेन्स होती हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया में मेम्ब्रेन होती है, माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन, कुछ ऑर्गन्स में ऑर्गेनल्स में डबल मेम्ब्रेन होती है, कुछ में कुछ में सिंगल मेम्ब्रेन होती है, लेकिन ये नेकेड ऑर्गेनल है, इसमें कोई भी मेम्ब्रेन नहीं है। इसका केमिकल कंपोजिशन देख लेते हैं। Ribosome is chemically called as ribonucleoprotein particle R N P. Ribosome को हम केमिकली बोलते हैं राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन, क्योंकि ये राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन के बने होते हैं, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल्स यानी कि R N P. Each ribosome is formed of R R N A and proteins. जो कि हर एक ribosome होता है वो किसका बना होता है, आर आर एन ए का। आपने आर एन ए के टाइप्स पढ़े हैं, R R N A, M R N A, T R N A, तो उसमें से आर आर एन ए और प्रोटीन के बने होते हैं ribosomes. Seventy S ribosome है sixty to sixty five percent R R N A and thirty five to forty percent proteins. जो सेवेंटी एस ribosome है उसमें सिक्सटी से sixty five percent R R N A और थर्टी फाइव से फोर्टी परसेंट प्रोटीन्स है। R R N A are of these types twenty three S type and five S type. Next eighty S ribosome has forty five percent R R N A and fifty five percent proteins. जो एट्टी एस ribosome है उसमें forty five percent R R N A और फिफ्टी फाइव परसेंट प्रोटीन्स हैं। तो ये हो गया chemical composition R N ribosomes का। तो किस किसके बने हैं? आर आर एन ए और प्रोटीन, यानी कि राइबो न्यूक्लियो प्रोटीन, और इनको क्या बोलते हैं? Ribo nucleo protein particles, R N P. अब एक टर्म है पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम, इंपॉर्टेंट टर्म है इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। When many ribosomes are attached on same mRNA strand, it is called polysome और पॉलीराइबोसोम। जब एक mRNA strand पे जिस पे सिंथेसिस होती है प्रोटीन की, बहुत सारे ribosome अटैच्ड होते हैं एक साथ, तो उसको पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम बोलते हैं इस कंडीशन को। तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट टर्म है, पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम। अब अल्टीमेटली फंक्शंस देख लेते हैं ribosomes के कि क्या फंक्शन परफॉर्म करता है ribosome. Ribosomes are called protein factories of the cell. मैंने स्टार्टिंग में बताया था protein factories of the cell बोलते हैं ribosome को। Because these are the sites of protein synthesis, क्योंकि यहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस होती है, ये साइट्स हैं प्रोटीन सिंथेसिस की, मेन साइट्स हैं सेल में। हर सेल में प्रोटीन की नीड होती है, सेल में, सेल के आउटसाइड, चाहे वो प्रोकैरियोटिक हो चाहे यूकैरियोटिक हो, सेल बॉडी का हर फंक्शन प्रोटीन की हेल्प से परफॉर्म होता है। तो ये प्रोटीन सिंथेसिस की साइट्स हैं और इनको protein factories of the cell बोला जाता है ribosomes को। नेक्स्ट इसका function, proteins control either cellular structure और act as enzymes and control cellular functions. Proteins जो होते हैं वो या तो सेल्यूलर स्ट्रक्चर को कंट्रोल करते हैं या फिर एंजाइम्स की तरह एक्ट करते हैं। ये तो हमने पढ़ा है कि एंजाइम्स प्रोटीन ही होते हैं और सेल्यूलर फंक्शन को फिर वो कंट्रोल करते हैं। Free ribosomes produce non secretory proteins, example enzymes for intracellular use. जो फ्री ribosomes होते हैं वो नॉन सीक्रेटरी प्रोटीन्स प्रोड्यूस करते हैं और जिनका एग्जाम्पल है एंजाइम, जो कि इंट्रासेल्यूलर यूज के लिए प्रोड्यूस किया जाता है। Bound ribosomes on R E R synthesize secretory proteins, example enzymes for extracellular use, example pancreatic cells. जो बाउंड ribosomes होते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे, वो सिंथेसाइज करते हैं सीक्रेटरी प्रोटीन्स, जो कि वो भी एंजाइम्स होते हैं, और एग्जाम्पल है पैनक्रिएटिक सेल्स जो कि एक्स्ट्रा सेल्यूलर यूज के लिए होता है। पैनक्रिएटिक सेल्स एग्जाम्पल है, लीवर सेल्स एग्जाम्पल है, प्लाज्मा सेल्स हैं, और प्लाज्मा सेल्स में क्या प्रोड्यूस किया जाता है? एंटीबॉडीज़। और इसके अलावा और भी काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं एंजाइम्स के जो कि एक्स्ट्रा सेल्यूलर यूज के लिए होते हैं। तो ये हो गए फंक्शन ऑफ ribosome. तो आज ribosome के अबाउट हमने पूरा कवर कर लिया, अपना मेन मेन सारे टॉपिक्स कंप्लीट हो गए हैं। ये आपके BSc एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको ribosome पूरा लिख के आना है अगर एग्जाम में आएगा। और इसकी जो स्ट्रक्चर में यूनिट्स हैं thirty S and fifty S जो कि सेवेंटी एस बनाते हैं और सिक्सटी एस और फोर्टी एस जो कि एटी एस बनाते हैं, वो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका निकनेम याद रख लेना, protein factories of the cell बोलते हैं। डिस्कवर किसने किया था? क्लाउड ने, और इसको नाम दिया था पैलेड ने। ये याद रखना और डेफिनेशन याद रखना और मेन फंक्शन याद रखना। यही बस इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ribosome के बारे में। तो छोटा सा ऑर्गेनल था, हमने कंप्लीट कर लिया। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम कोई नेक्स्ट ऑर्गेनल देखेंगे। तब तक के लिए आप अपनी स्टडी कंटिन्यू रखिए और नोट्स बनाते जाइए साथ साथ। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ बताना कमेंट में कि वीडियो कैसी लगी, और लाइक कर, करना बिल्कुल मत भूलना, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और जिसको भी आपको लगे ये वीडियो जिसके लिए भी यूजफुल लगे उसको प्लीज़ सेंड करना। Thanks for watching.